तो नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आई के लिए youtube channel पे। तो मैंने पिछली वीडियो को डिलीट किया है फ़िलहाल क्योंकि उसमें कुछ गड़बड़ियाँ थी जिसमें मैंने इम्प्रूवमेंट पेपर के बारे में बोला है और वहाँ पे जो है इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी गलत थी और इसकी वजह से मुझे वो वीडियो डिलीट करनी पड़ी क्योंकि सही इन्फॉर्मेशन पहुँचे आप लोगों तक तो वो ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ, जो भी ऐसे बच्चे पास हो चुके हैं टेंथ से अब जो है इलेवेंथ में जा चुके हैं ग्रेस मार्क लेकर के, तो वो लोग जो है अपना जो है इलेवेंथ के लिए, इंटरमीडिएट के लिए जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं O F S S portal पर जा करके। तो आप लोग अपना फॉर्म अप्लाई से प्लीज़, जो भी ऐसे बच्चे पूछ रहे थे और जो भी ट्वेल्थ में ग्रेस मार्क्स लेकर के पास हो चुके हैं, आपको जिस भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन चाहिए आप उस यूनिवर्सिटी में पता करें कि उसका एडमिशन ओपन है या नहीं हुआ है। तो मैं फ़िलहाल बता दूं कि पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी हो गई, मगध यूनिवर्सिटी हो गई, मिथिला यूनिवर्सिटी और बिहार यूनिवर्सिटी, इन सभी में एडमिशन जो है ओपन है ग्रेजुएशन के लिए। और आपको जो है इंटरमीडिएट के लिए जो ओपन है ओ एफ एस एस पे जा कर के वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं अपना अपना फॉर्म इंटरमीडिएट के लिए। और बाकी जो बच्चे, जो भी फेल बच्चे जो यहाँ पर बच रहे हैं, आ, उनको मैं बताना चाहता हूँ कि मैंने पिछली वीडियो में ये बोल गया था कि जो फेल है एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में तो वो अगले बार इंप्रूवमेंट का पेपर दे सकते हैं। तो इंप्रूवमेंट का पेपर सिर्फ उन लोगों के लिए कंडक्ट कराया जाता है जिनके मार्क्स कम होते हैं और वो चाहते हैं कि अपने मार्क्स को बढ़ाएं अगले साल, ठीक है। तो वो इंप्रूवमेंट का फॉर्म भरेंगे और नेक्स्ट ईयर सिर्फ वही पेपर का वो एग्जामिनेशन देंगे जिसके लिए उनको मार्क्स बढ़वाना है, ठीक है। तो मान लीजिए कि अगर आपके फिजिक्स में आप पास हो चुके हो और आपका मार्क्स जो है कम रह गया है, ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, इंप्रूवमेंट का फॉर्म भरना होगा और नेक्स्ट ईयर आपको सिर्फ फिजिक्स का ही पेपर देना पड़ेगा, बाकी किसी सब्जेक्ट का पेपर नहीं देना पड़ेगा। अब मैं आता हूँ यहाँ पे फेल वालों के लिए, जो भी ऐसे बच्चे हैं जिनका एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट में उनके मार्क्स कम रह गई है, वो फेल हो गए यहाँ पे बोर्ड में, तो उनको क्या करना होगा कि नेक्स्ट ईयर आपको सारे सब्जेक्ट्स के एग्जामिनेशन देने पड़ेंगे, ठीक है। इंप्रूवमेंट के लिए जो है आपको जो है, है कि सिर्फ एक पेपर का एग्जामिनेशन देना पड़ता है, यानी अगर इंप्रूवमेंट का फॉर्म आप भरोगे तो। और अगर आप फेल होते हो तो अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि आपको सारे सब्जेक्ट का पेपर देना पड़ता है। आ, यहाँ पे मतलब मेरे से थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी तो माफ़ कर देना मुझे। और ये चीज़ें मैं बता दूं कि मैंने बोर्ड से कांटेक्ट की और मैंने बहुत सारी बातें पता करने की कोशिश की। मैंने पूछा भी कि दो सब्जेक्ट वाले को आपने यहाँ पे लिखा था कि सबको पास किया जा रहा है, तो ट्वेल्थ में दो सब्जेक्ट में जिसके नियर बाई भी मार्क्स है वो फेल हो रहे हैं और उनको पास नहीं कराया गया है। और कुछ के साथ ऐसा देखा गया है कि दो मार्क्स से उनको 26 मार्क्स ग्रेस दे करके पास करा दिया गया है, तो ऐसा क्यों किया गया? तो उन लोगों की तरफ से सिर्फ यही रिप्लाई आया है कि जिसका बढ़ना था उसका मार्क्स बढ़ चुका है, अब जिसका नहीं बढ़ना था उनका मार्क्स अब नहीं बढ़ेगा, वो नेक्स्ट ईयर अपीयर करेंगे अपने एग्जामिनेशन के लिए। तो मैं आप सभी से एक अनुरोध करना चाहता हूँ कि आप लोग ट्विटर हैंडल पे जा कर के आप कंप्लेन करो कि आपके कंपार्टमेंट्स के पेपर होने चाहिए, लेकिन यहाँ पे कोरोना काल को लेकर के कंपार्टमेंट के पेपर जो हैं रद्द कर दिए गए, इसकी वजह से ये ग्रेस मार्क्स देकर के पास किया गया। तो कहा गया कि दो सब्जेक्ट मैक्स टू मैक्स जो भी बच्चे दो सब्जेक्ट में फेल होंगे उनको प्रमोट कराया जाएगा, पास कराया जाएगा ग्रेस मार्क्स देकर के। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे बच्चे फेल हुए हैं, ठीक है। अगर मैं आंकड़ों की बात करूँ तो दसवीं में शायद कि यहाँ पे साठ हज़ार से भी ज़्यादा बच्चे जो है पास हुए हैं ग्रेस मार्क्स लेकर के, अट्ठाईस हज़ार जो है शायद बारहवीं में पास हुए हैं। तो बारहवीं के आंकड़े कहीं ना कहीं दसवीं से कम है, यानी कि टेंथ के जो भी है ग्रेस मार्क्स मिलकर के बहुत सारे बच्चे पास हो गए, लेकिन ट्वेल्थ में बहुत सारे बच्चे फेल हुए हैं। अगर आप ये सोचते हो कि सिर्फ मेरे साथ ऐसी चीज़ें हुई हैं तो आप ये मान करके मत चलो, क्योंकि मेरा भी एक छोटा भाई है जो ट्वेल्थ में है, ठीक है, तो वो भी फेल हो चुका है और उसके भी मार्क्स नहीं बढ़े हैं, ग्रेस मार्क्स नहीं मिला उसे, वो एक सब्जेक्ट में फेल था, ठीक है, उसके नियर बाई तकरीबन दस मार्क्स से वो पीछे रह गया, उसको थ्योरेटिकल पेपर में मतलब वो फेल हो गया। तो आपको जहाँ तक कि मुझे पता है कि थ्योरेटिकल पेपर सत्तर मार्क्स के होते हैं और प्रैक्टिकल जो होते हैं वो तीस मार्क्स के होते हैं। तो ये थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल में दोनों में तैंतीस तैंतीस प्रतिशत होना ज़रूरी है। अगर कोई में से में भी अगर आपका तैंतीस प्रतिशत नहीं पूरा हो रहा तो आप फेल हो गए, यानी कि प्रैक्टिकल में अगर तैंतीस प्रतिशत नहीं पूरा हो तो आप फेल हो, और अगर आपके या तो थ्योरेटिकल में तैंतीस प्रतिशत मार्क्स नहीं आ रहे तो आप फेल हो। सत्तर का तैंतीस प्रतिशत शायद मेरे हिसाब से ट्वेंटी थ्री परसेंट होता है, आप कैलकुलेट करके देख लेना। Seventy into thirty three divided by hundred करोगे तो आपका यहाँ पे निकल करके आएगा twenty three point something marks जो है आपको लाना पड़ता है प्रैक्टिकल में, प्रैक्टिकल नहीं सॉरी थ्योरेटिकल में। तो ये चीज़ें आप चेक कर लेना, और जो भी फेल हुए हैं उनको दोबारा से मौका मिल रहा है, लेकिन अब अगले साल मौका मिल रहा है। तो मैं अगर बताऊं कि अगर आपका इस बार पेपर हो भी जाता तो कोई फ़ायदा नहीं होना था, कोरोना को लेकर के वैसे ही सब कुछ पीछे जा चुका है, पढ़ाई वगैरह सब कुछ पीछे जा चुकी है, और आप जो है न्यू एजुकेशन पॉलिसी से अभी जो है दूर हो, मतलब जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है ट्वेंटी ट्वेंटी उससे अभी आप बचे हुए हो, यानी कि दो हज़ार इक्कीस में वो लागू होगा। इक्कीस सेशन से जो भी बच्चे एडमिशन लेंगे या जो भी बच्चे ट्वेल्व करेंगे या इलेवन करेंगे उनको न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत ही पढ़ाया जाएगा और उनकी एग्जामिनेशन न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत होगी, ठीक है। तो आप परेशान नहीं हो, अगर आप फेल हो गए हो तो आपको यहाँ पे जो है नेक्स्ट ईयर का चांस मिल रहा है, ठीक है। इंप्रूवमेंट वाली बात जो थी वो गलत थी, उसके लिए मैं क्षमा अभी भी चाहता हूँ, तो आप सभी माफ़ कर दो, होप सो। लेकिन अगर आप फेल हो गए तो आप परेशान नहीं हो, नेक्स्ट ईयर आप अच्छे से तैयारी करो और डिस्टिंक्शन के साथ यहाँ पे जो है पास हो और अच्छे मार्क्स के साथ पास हो। आपको सारे सब्जेक्ट के पेपर देने पड़ेंगे, जिनका भी कमेंट शायद मैंने किया होगा कि नहीं आपको सिर्फ एक पेपर का एग्जामिनेशन देना होगा, तो नहीं, वो कंपार्टमेंटल में होता है। मेरे दिमाग में बार बार यही बातें घूम रही थी कि कंपार्टमेंट का एग्जाम होगा होगा, लेकिन यहाँ पे कंपार्टमेंट एग्जाम कैंसिल हो गया है। अब आपको नेक्स्ट ईयर एग्जामिनेशन देना है और आपको सारे सब्जेक्ट के पेपर फिर से देने पड़ेंगे। तो आप जो है फिर से तैयारी करोगे सारे सब्जेक्ट के लिए और अच्छे से पढ़ाई करो। होप सो। मैंने बहुतों के रिजल्ट देखे हैं जिन्होंने भी अपने मार्क्स देखने के लिए मुझे बोला था और रोल नंबर और रोल कोड दिया था, मैंने बहुतों के मार्क्स देखे हैं, बहुत ही अच्छा किया था उन्होंने, लेकिन एक दो सब्जेक्ट के कारण जो है वो पीछे रह गए थे। तो मैं बोलूँगा कि यार ये दो नंबर नौ नंबर जो मिल रहा है आप सभी को या आप ला रहे हो, तो इससे अच्छा करने की कोशिश करो और अच्छा करोगे तो शायद आने वाले समय में जो है आप बहुत अच्छा कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि अगर आप एक बार फेल हो गए हो तो आगे आप लाइफ में कुछ नहीं कर सकते हो। बहुत तो हैं Fail Students और फेल्योर भी बहुत कुछ कर जाते हैं, तो फेल्योर से मत डरो, आप जो है अपने अंदर जो है इंप्रूवमेंट करते रहो। I A S I P S जो भी आपको बनना है आप बनो, या जो सी भी जॉब आपको मिले आप वो करो। और एजुकेशन जो है मस्ट है, आपको एजुकेशन लेना ज़रूरी है। तो इतनी अच्छी तरीके से पढ़ाई करो, नेक्स्ट ईयर इतना अच्छा मार्क्स लेकर के आओ कि सबकी जो उम्मीद है और जो भी लोग ताने मार रहे हैं आपको कि कह रहे हैं कि अरे फेल हो गए ये वो, उनके मुंह पे एक तमाचा हो इस तरीके से और आप अच्छे मार्क्स लेकर के पास हो। मैंने खुद ही अपने आस पड़ोस के फ्रेंड सर्कल में देखा है कि बहुत लोगों को अच्छे अच्छे मार्क्स आए और अभी वो लोग, कुछ लोग जॉब पे हो लग चुके हैं, कुछ लोग अभी टीचिंग प्रोफेशन के लिए ज्वाइन किए हुए हैं, कुछ लोग अपना ऑनलाइन अर्निंग कर रहे हैं। तो बहुत लोग ऐसे। फेलियर से मत डरो, अगर फेल हुए हो तो आप कभी ना कभी पास करोगे। तो यही सारी चीज़ें हैं। इंप्रूवमेंट के एग्जाम आप तब दे सकते हो कि आपका मार्क्स अगर कम है तो आप जो है बढ़ाने के लिए आपको जो है इम्प्रूवमेंट का फॉर्म भरना पड़ेगा और आपको उसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का पेपर देना पड़ेगा। आप अगर फेल हो तो आपको फिर से तैयारी करनी होगी और सारे सब्जेक्ट की जो एग्जामिनेशन देनी पड़ेगी। ये बात मैं क्लियर कर रहा हूँ। तो बस इतनी सी बात है। अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना और कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बोलना और बताना। तब तक के लिए मैं चलता हूँ, धन्यवाद, फिर मिलूँगा अगली वीडियो में।